हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से हो गए। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से ऐसे रीजंस हैं जिनकी वजह से हमारे एसी का जो कंप्रेसर है वो ओवरहीट होता है या फिर ट्रिप होता है। एक बेसिक सा रीजन तो ये है कि जब टेम्परेचर हाई हो जाता है 45 डिग्री 47 डिग्री, तो बहुत सारे एसीज ऐसे हैं जिनके कंप्रेसर ट्रिप होना स्टार्ट हो जाते हैं। और दोस्तों, जब कंप्रेसर ट्रिप होता है तो आप सब जानते हो कि रूम का भी टेम्परेचर जो होता है वो खराब हो जाता है, इंक्रीज होने लगता है, यानी कि जितनी कूलिंग एसी ने की होती है जब कंप्रेसर ट्रिप हो जाता है यानी कि बंद हो जाता है तो वो सारी की सारी कूलिंग फिर दोबारा हीट में तब्दील हो जाती है। तो ऐसे में एयर कंडीशनिंग का एक्सपीरियंस खराब होने लगता है। तो हमें एक तो जो वेदर है, मतलब नेचुरल प्रोसेस है कि 45-47 डिग्री के बाद जाकर के हमारा एसी जब ट्रिप हो रहा है तो वो एक अलग चीज है। उसके लिए हम आउटडोर के ऊपर या अपने विंडो एसी के ऊपर कोई शेड लगवा सकते हैं या कंडेंसर पे पानी मार सकते हैं जाके, जिसकी वजह से वहां का एम्बिएंट टेम्परेचर को कम किया जा सके और हमारे एसी का जो कंप्रेसर है उसको Tripping से बचाया जा सके। तो ये तो एक बेसिक सा प्रोसेस है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको भी हमें कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि 8 से 10 पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूं जो सारे के सारे कंप्रेसर की ओवरहीट के लिए या फिर Tripping के लिए जिम्मेवार हो सकते हैं। तो इन सब की जानकारी भी हमें होना बहुत जरूरी है। तो चलिए एक एक करके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें, और साथ में बेल आइकन को भी दबा लिया करो ताकि आने वाले सभी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं। तो दोस्तों, सबसे पहले पॉइंट की अगर बात करें तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो है आपके एसी के अंदर एयर होना, यानी कि आपके एसी के अंदर गैस होती है लेकिन उसके साथ अगर उसमें एयर भी है तो ये प्रॉब्लम जरूर आती है। दोस्तों, एयर कैसे आएगी आपके एसी में, ये मैं ज्यादातर स्प्लिट एसीज के बारे में बात करूंगा क्योंकि विंडो एसीज में न्यू में तो ऐसा कुछ होता नहीं है, लेकिन स्प्लिट एसी अगर वो नया है, बेशक पुराना है, तो उसमें ये प्रॉब्लम आ सकती है अगर आपके इंस्टॉलर ने या रिपेयर करने वाले ने जिसने उसमें दोबारा से गैस भरी है, अगर उसमें इम्प्रॉपर वैक्यूम किया है, यानी कि मशीन को ढंग से वैक्यूम नहीं किया है, इवन कि इंस्टॉलेशन के टाइम पे भी अगर उसको वैक्यूम प्रॉपरली नहीं किया गया है तो ये प्रॉब्लम आती है, मशीन के अंदर एयर रह जाती है जिसकी वजह से सारी फंक्शनिंग खराब हो जाती है। दोस्तों, सिस्टम में गैस के साथ एयर होने से उसकी कंप्रेसर की एफिशिएंसी पे फर्क पड़ता है और वो ओवरहीट होने लगता है। ओवरऑल जो प्रेशर है मशीन का वो इंक्रीज होने लगता है, जिसकी वजह से ये सारी दिक्कतें आती हैं। तो जब भी आपके घर में कोई स्प्लिट एसी लग रहा हो या फिर कोई भी गैस रिफिलिंग का काम आप करा रहे हो, बेशक वो विंडो एसी हो या फिर हो स्प्लिट एसी, तो आपको उस मैकेनिक को ये कहना है कि वैक्यूम का जो प्रोसेस है वो प्रॉपर करें वो, ताकि एक परसेंट भी आपके सिस्टम में एयर ना रह जाए। अब चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, और दूसरा पॉइंट है दोस्तों लो रेफ्रिजरेंट, यानी कि गैस का कम होना। दोस्तों अगर हमारे एसी के अंदर कहीं से गैस लीक हो गई है और उसका प्रेशर कम हो गया है, यानी कि लो गैस हो गई है आपके एसी में, तो उसका सीधा सा इम्पैक्ट तो ये है कि हाँ वो कूलिंग तो कम करेगा ही एसी। सॉरी दोस्तों, थोड़ा सा नॉइस आ रही होगी आपको, बट प्लीज एडजस्ट कर लीजिए। दोस्तों अगर आपके एसी में गैस कम है तो आपको एसी को नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि अगर आप कम गैस होते हुए एसी को चलाते हो तो ऑब्वियस सी बात है कि वो उस हिसाब से कूलिंग नहीं कर पाएगा और आपको उस एसी को लॉन्ग टर्म के लिए चलाना पड़ेगा। यानी कि अगर आप एक ठीक एसी को जिसमें गैस वगैरह प्रॉपर है उसको चार घंटे चलाते हैं, और अगर किसी एसी में गैस कम है तो आपको उसे छह से आठ घंटे चलाना पड़ेगा, क्योंकि उस टाइम पे अगर आपके पास कोई इन्वर्टर एसी है तो वो डिजायर टेम्परेचर को अचीव नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से जो उसका कंप्रेसर है वो हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ चलता रहेगा, क्योंकि उसके अंदर गैस कम है। और अगर आपके पास नॉन इन्वर्टर एसी है तो उसमें भी ऐसा ही होगा कि डिजायर टेम्परेचर ना अचीव होने के कारण उसका कंप्रेसर कंटिन्यूस चलता रहेगा, जिसकी वजह से दोनों ही कंडीशंस में आपके कंप्रेसर की एफिशिएंसी पे असर डलता है, क्योंकि जब वो लॉन्ग टर्म के लिए चलता है तो वो ओवरहीट होता है और बाय the time वो ट्रिप भी हो जाएगा अगर वो ज्यादा हीट हो जाएगा। तो अगर आप कोई ऐसी दिक्कत फेस कर रहे हैं तो एसी में गैस का प्रेशर जरूर चेक कराएँ। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों लो वोल्टेज इनपुट। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके एसी में किसी भी वजह से, अगर आपका स्टेबलाइजर खराब है या फिर पीछे से इनपुट कम आ रही है, अगर आपके एसी में वोल्टेज कम जा रही है तो भी आपका जो कंप्रेसर है वो ओवरहीट होता है। क्योंकि दोस्तों अगर कंप्रेसर को पावर कम मिलती है तो वो ओवरहीट होना स्टार्ट हो जाता है, और ओवरहीट होने के बाद एक हद होती है किसी भी चीज की, ओवरहीट होने के बाद वो फिर ट्रिप हो जाता है। तो अपने वोल्टेज का जो सप्लाई है, एक तो मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूं कि आपको एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का स्टेबलाइजर कॉपर वाला लीजिए, वो लेना चाहिए, ताकि उसकी जो वोल्टेज सप्लाई है आपके एसी में जानी है वो एक स्टेबल वोल्टेज जाए, ताकि आपका एसी में किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना आए वोल्टेज के तरफ से। तो दोस्तों voltage supply should be stable. अगर वोल्टेज कम जाएगी, सप्लाई कम आएगी आपके कंप्रेशर में, तो वो कंप्रेशर ढंग से लोड नहीं ले पाएगा, जिसकी वजह से वो ओवरहीट हो जाएगा और ओवरहीट होने के बाद फिर वो ट्रिप हो जाएगा और फिर दोबारा ये सारी चीजें आएंगी कि आपका जो टेम्परेचर है रूम में वो बन नहीं पाएगा, कूलिंग ढंग से हो नहीं पाएगी। तो ये चीजों को भी ध्यान में रखना है। वोल्टेज स्टेबलाइजर को टाइम टू टाइम आप जरूर चेक करवाएं कि वो जो आउटपुट दे रहा है वो स्टेबल दे रहा है या फिर जितनी चाहिए सिस्टम को उतनी दे रहा है या फिर उससे कम या ज्यादा दे रहा है। अगर ऐसा है तो उसको आप रिपेयर कराइए या फिर उसको रिप्लेस कराइए। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, और वो है कंडेंसर का चोक होना। दोस्तों कंडेंसर चोक नहीं होना चाहिए, ये मैं आपको अपनी बहुत सारी वीडियोस में बता चुका हूं। अभी लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको इस बात के ऊपर जोर दिया था कि कंडेंसर को सर्विस करवाना बहुत जरूरी है, उसकी क्लीनिंग कराना बहुत जरूरी है। अगर वो चौक हो गया तो कंडेंसेशन प्रॉपर नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से सिस्टम का ओवरऑल प्रेशर बढ़ जाता है और वो जोर कहाँ पड़ना है, वो सारा का सारा जो ओवरलोड है वो कंप्रेशर के ऊपर ही पड़ना है। और कंप्रेशर फिर क्या होता है, ओवरहीट हो जाता है। और अगर ऐसी ही कंडीशन में हम उसको चलाते रहते हैं तो वो बीच-बीच में फिर Tripping करना भी स्टार्ट कर देता है। तो कंडेंसर का चोक होना एक बहुत बड़ा रीजन है कि आपका जो कंप्रेशर है वो चोक हो रहा है। इसके लिए आप उसको क्लीन कराइए, बेशक केमिकल से कराइए या फिर कैसे भी कराइए, लेकिन कंडेंसर शुड बी क्लीन, या मैं यूं कहूं कंडेंसर मस्ट बी क्लीन। अब एक दूसरा पॉइंट है कंडेंसर से ही जुड़ा हुआ है, जो कंडेंसर का फैन होता है उसका अगर कैपेसिटर वीक हो जाए, सपोज उसके अंदर एक कैपेसिटर लगा होता है, तो अगर वो कैपेसिटर वीक हो जाए तो क्या होगा, तो जो उसका फैन है उसकी स्पीड वो कम कर देगा, यानी कि वो उस स्पीड से नहीं चल पाएगा, उस फैन की मोटर को वो उतना करंट नहीं दे पा रहा जितना उसे चाहिए। तो ऐसे में फैन की स्पीड कम हो जाएगी, कंडेंसेशन स्लो हो जाएगा। इवन कि अगर आपका कंडेंसर साफ भी है तो भी कंडेंसेशन स्लो हो जाएगा, जिसकी वजह से कंप्रेशर के ऊपर जोर पड़ेगा, वो ओवरहीट होगा और फिर वो ट्रिप भी होगा। तो ये दोनों चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं, तो आपको इस चीजों को भी ध्यान में रखना चाहिए। आ, सिर्फ यही नहीं होता कि अगर कंप्रेसर ट्रिप हो रहा है तो एम्बिएंट ही ज्यादा है, बहुत सारे रीजंस हैं। तो आ, अगर एक मैकेनिक कोई चेक करने आया है तो उसको ये सारी चीजें भी ध्यान में रखनी चाहिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और वो है कंप्रेशर का कैपेसिटर। दोस्तों कंप्रेशर के पास भी एक कैपेसिटर लगा होता है, अगर वो वीक हो जाए, क्योंकि जनरली डेढ़ टन के एसीज में 45 यूएफडी का लगा होता है, लेकिन वो बाय द टाइम वीक हो जाता है। तो ऐसे में कई बार क्या होता है कि उसकी पावर 25 है या 25 से भी कम है। अगर 25 से भी कम हो जाए तब तो वो कंप्रेशर को मतलब लोड ले ही नहीं पाएगा, वो स्टार्ट ही नहीं कर पाएगा। लेकिन हाँ, 25 से ऊपर है, 30 और 45 के बीच में है, तो वो कंप्रेशर को फिर भी रन करवा लेगा।
लेकिन ऐसे में क्या होता है कि अगर कैपेसिटर वीक है, जैसे कि भाई मैंने मोटर के लिए बताया, तो सेम चीज कंप्रेसर के ऊपर भी लागू होती है कि अगर उसका कैपेसिटर वीक है तो वो भी लेस पावर देगा। कंप्रेसर को अगर लेस पावर मिलेगी, अब वो बेशक वोल्टेज की तरफ से हो या फिर आपके कैपेसिटर की तरफ से हो, अगर उसको पावर कम मिलेगी तो प्रेशर उसका बढ़ जाएगा, ओवरहीट होगा कंप्रेसर, और ओवरहीट होने के बाद वो Tripping की प्रॉब्लम करेगा। तो कैपेसिटर को भी चेक करना बहुत जरूरी है। अगर वोल्टेज वगैरह सब सही आ रही है तो आप कम कैपेसिटर को चेक करें, या फिर मैं तो यूं कहूंगा कि अगर चार पांच साल हो गए हैं तो आप कैपेसिटर को उठा के रिप्लेस करवा ही दीजिए, क्योंकि बाय the time capacitor वगैरह जो है वो अपना जो एफिशिएंसी है उनकी कम हो ही जाती है। तो अगर आप ऐसी कोई चीज फील कर रहे हैं कि आपका एसी कम कूलिंग कर रहा है या कुछ ऐसा Tripping का प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये सारी चीजें आपको चेक करानी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। दोस्तों नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है ड्रायर फिल्टर या फिर कैपिलरी चौक। हर एसी के अंदर ज्यादातर मतलब कैपिलरी तो होती ही है, ड्रायर फिल्टर भी होता है विंडो एसीज में, आपने देखा भी होगा। स्प्लिट में क्या होता है कि कंज्यूमर देख नहीं पाते हैं क्योंकि ये सारी चीजें आउटडोर के अंदर होती हैं। लेकिन जो लोग विंडो एसी यूज करते हैं, जब वो सर्विस वगैरह के लिए भी निकलता है या किसी रिपेयरिंग के लिए निकलता है, तो सारी चीजें सामने होती हैं। तो कैपिलरी जो होती है वो पतला सा पाइप होता है जिसके अंदर से गैस होकर के निकलती है, बहुत ही बारीक होता है। और एक ड्रायर फिल्टर होता है जिसके अंदर से रेफ्रिजरेंट होकर गुजरती है जो कि मॉइस्चर को खत्म करता है। तो अगर इन दोनों ही चीजों में से कोई भी एक चीज चौक हो जाए पार्शली, अगर पूरी चौक हो जाएगी तब तो मशीन बंद ही हो जाएगी, लेकिन अगर पार्शली चौक हो गई है किसी भी वजह से, सपोज गैस फिलिंग का काम हुआ है, टांका वांका लगाते हुए उसमें आ, कोई चीज चली गई है, तो ऐसे में वो प्रॉपर रेफ्रिजरेंट को फ्लो नहीं कर पाएगा। भाई सीधी सी बात है, पाइप को अगर आप ऐसे दबा लोगे तो पानी क्या होगा, पानी प्रॉपर नहीं जाएगा और बहुत ज्यादा प्रेशर से जाएगा। तो ऐसे में अगर कैपिलरी है उसको बीच में कोई कोई चीज फंस गई है या कोई पार्टिकल ऐसा आ गया जिसकी वजह से पार्शियली चौक हो गया है सिस्टम, तो वो रेफ्रिजरेंट का फ्लो जो है वो इम्प्रॉपर हो जाएगा। और जब रेफ्रिजरेंट का फ्लो इम्प्रॉपर होता है तो ओवरऑल फंक्शनिंग पे असर पड़ता है। जितनी गैस वापस कंप्रेसर को चाहिए या फेंकने के लिए प्रेशर के लिए गैस चाहिए वो नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से कंप्रेसर ओवरहीट होने लगता है, कंडेंसेशन में प्रॉब्लम आ जाती है, बहुत सारी चीजों में प्रॉब्लम आ जाती है। अगर चोकिंग की समस्या आ जाए कहीं भी सिस्टम के अंदर, तो फिर ओवरहीट होने से कंप्रेसर के ऊपर ही मतलब दबाव पड़ता है और कंप्रेसर फिर ट्रिप भी होता है कई बार। तो ऐसे में ये सारी चीजें भी आपने ध्यान रखनी है। जब भी कोई गैस वगैरह का काम हो रहा हो आपके यहाँ पर, तो मैकेनिक से रिक्वेस्ट कर सकते हैं आप कि भाई टाका वाका जो लगा रहे हो आप प्रॉपरली लगाइए, ताकि कोई ऐसी दिक्कत ना आ जाए बाद में, ताकि आपको फिर दोबारा से पैसे पे करने पड़े गैस रिफिलिंग के लिए। अब नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, वो भी कंप्रेसर से जुड़ा हुआ है, और ये भी पावर से जुड़ा हुआ है। जो कंप्रेसर के ऊपर टर्मिनल्स होते हैं, जहां पर उसको पावर के लिए केबल्स लगती हैं, टर्मिनल्स लगते हैं, अगर दोस्तों किसी भी वजह से वो लूज हैं, वैसे तो अगर आपका कोई नया एसी है, कभी छेड़ा ही नहीं है, सिर्फ सर्विस वगैरह हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन होता क्या है कि जब कभी गैस का काम होता है या कोई और छेड़खानी होती है एसी के अंदर, तो टर्मिनल वगैरह कई बार निकालने पड़ते हैं या चेक करने के लिए ही निकाल लेते हैं मैकेनिक, तो वो क्या होता है कई बार लूज हो जाते हैं। तो टर्मिनल जो कंप्रेसर के हैं वो कभी भी लूज नहीं होने चाहिए, वो बहुत ज्यादा टाइट होने चाहिए, प्रॉपरली फिक्स होने चाहिए। अगर वो लूज होंगे तो वहां पर स्पार्किंग क्रिएट करेंगे, वो जल जाएंगे, ब्राउनिश हो जाएंगे, ब्लैकिश हो जाएंगे, जिसकी वजह से वोल्टेज ड्रॉप करेगा, जो इनपुट है कंप्रेसर के अंदर पूरा करंट नहीं जा पाएगा, तो जिसकी वजह से कंप्रेसर ओवरहीट होगा। तो इन चीजों का भी ध्यान प्रॉपर रखना चाहिए हमें। और दोस्तों अब मैं बात करता हूं एक और पॉइंट की, जो भी कंप्रेसर से ही जुड़ा हुआ है, लेकिन ये जो पॉइंट है ये बहुत ही कम देखने को मिलेगा, लेकिन पॉइंट है, ये भी एक रीजन है कि ओवरहीटिंग होती है इसकी वजह से। कंप्रेसर के अंदर जो ऑयल होता है, हर कंप्रेसर के अंदर दोस्तों ऑयल होता है, जो उसके अंदर मोटर्स या जो पार्ट्स लगे हुए हैं उनकी लुब्रिकेशन भी करता है। तो दोस्तों अगर किसी भी वजह से वो ऑयल कम हो जाए, मतलब एक लिमिट होती है ना किसी भी चीज की कि इतना ऑयल उसके अंदर डालना है पर्टिकुलर कंप्रेसर के अंदर, लेकिन अगर वो ऑयल किसी भी वजह से कम हो जाए उसके अंदर, अब वो कम होने का कारण ये भी हो जाता है कई बार कि कंप्रेसर को सीधा ही रखते हैं ज्यादातर, अगर वो टेढ़ा हो जाए या उल्टा हो जाए तो उसके अंदर से ऑयल निकल जाता है, थोड़ा बहुत भी अगर निकल जाए तो पूरी जो फंक्शनिंग है उसके ऊपर फर्क डलता है। कंप्रेसर के अंदर लुब्रिकेशन जो है वो इम्प्रॉपर हो जाता है। और ये सब चीजें तब होती हैं जब कंप्रेसर रिप्लेस होता है, क्योंकि फिर कंप्रेसर को डिसमेंटल करना पड़ता है, दूसरा लगाना है या रिपेयरिंग वगैरह करवाई है अगर आपने, तो भी ये सारी जो चीजें हैं तब पॉसिबिलिटी होती है, अदरवाइज कोई ऐसी दिक्कत नहीं आती है। तो अगर कंप्रेसर के अंदर उसका ऑयल कम हो जाए तो भी ओवर हीटिंग होती है, क्योंकि ल्यूब्रिकेशन कम हो गया तो जो पार्ट्स हैं वो ओवर हीट होंगे, और फिर ओवर हीट होते होते एक पॉइंट आएगा जब ओवर हीट की सीमा क्रॉस हो जाती है और फिर उसके बाद कंप्रेसर ट्रिप हो जाता है। तो ये एक पॉइंट है, लेकिन ये बहुत ही मतलब आप कह सकते हो कि एक दो परसेंट ही ऐसे चांस होते हैं, अदरवाइज ऐसा कोई चांस नहीं होता है कि उसके अंदर ऑयल कम हो जाए। अब बात करते हैं दोस्तों अपने लास्ट पॉइंट के ऊपर, और लास्ट पॉइंट जो है वो है high heat load in room, यानी कि आपने जिस कमरे के अंदर एसी लगवा रखा है उस कमरे के अंदर एसी के हिसाब से ज्यादा हीट है, यानी कि आपका कमरा 200 स्क्वायर फीट का है, उसके अंदर विंडोज भी हैं, या 150 स्क्वायर फीट का है, उसके अंदर विंडोज भी हैं, डायरेक्ट सनलाइट का भी इम्पैक्ट है, और आपने उसके अंदर एक टन का एसी लगा दिया है, यानी कि आपने वो काम कर दिया कि जबरदस्ती उस एसी को आप कह रहे हैं कि अपनी क्षमता से ज्यादा काम करो। ऐसा नहीं हो सकता दोस्तों। अगर हमें चार रोटी की भूख है तो हम एक से गुजारा कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं, एक दिन कर लेंगे, दो दिन कर लेंगे, लेकिन तीसरे दिन हमारे शरीर में गड़बड़ी शुरू हो जाएगी। तो ऐसे में एसी भी दोस्तों यही है, अगर आपका जो कमरा है वो बड़ा है या उसमें हीट लोड ज्यादा है और आप उसमें एक छोटा एसी लगा रहे हो तो वो क्या करेगा? वो दोस्तों कंटिन्यूसली चलता ही रहेगा, क्योंकि जो आपने टेम्परेचर ग्रिल पे सेट कर दिया या रिमोट से सेट कर दिया वो कभी अचीव ही नहीं हो पाएगा, और जब वो अचीव नहीं हो पाएगा तो उसका कंप्रेसर 100% एफिशिएंसी से चलता ही रहेगा। सपोज आप 10 घंटे एसी यूज करते हो तो वो दसों के 10 घंटे 100% कैपेसिटी पे चलता रहेगा, जिसकी वजह से उसके कंप्रेसर के ऊपर जोर पड़ेगा, लोड पड़ेगा, क्योंकि उससे आप एक्सेस काम ले रहे हैं, या फिर यूं कहूं कि उसको जबरदस्ती चला रखा है। वो एक ऐसा हाल है कि आपने एक ओपन एरिया में एसी लगा दिया तो दोस्तों उस कंप्रेसर के ऊपर इम्पैक्ट आएगा। लॉन्ग टर्म अगर वो चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, क्योंकि उसकी डिजाइनिंग क्या कर रखी है, किसी भी कंप्रेसर की डिजाइनिंग इस तरह से कर रखी होती है कि उसकी सिक्सटी टू सेवेंटी फाइव एफिशिएंसी मानते हैं, यानी कि अगर आपके पास नॉन इन्वर्टर एसी है तो वो सब कुछ इंक्लूड किया जाता है कि कितने टाइम वो बंद रहेगा, कितने टाइम वो चलेगा। इसी तरह से इन्वर्टर एसीज में भी उसकी स्पीड को मतलब ऑप्टिमाइज किया जाता है, पूरा का पूरा कैलकुलेट किया जाता है, तभी उसकी एफिशिएंसी निकलती है कि कुछ टाइम वो एसी लो स्पीड पे भी चलेगा, कुछ पे हाई पे भी चलेगा। तो ऐसे में अगर आपका जो वो कंप्रेसर होगा वो पूरा ही हंड्रेड परसेंट पे ही चलता रहेगा तो कंप्रेसर की लाइफ पे असर पड़ता है, ओवरहीट होता है, बाय द टाइम वो ट्रिप भी हो जाएगा अगर एम्बिएंट बढ़ गया। तो ऐसे में ये सारी चीजें दोस्तों आपको ध्यान में रखनी है किसी भी एसी को चूज करते हुए। एसी की टनेज आपके कमरे में हीट लोड के अकॉर्डिंग ही आपको तय करनी होती है। जो कमरे का साइज होता है वो एक आइडिया के लिए होता है, लेकिन आपके कमरे में डायरेक्ट सनलाइट के सोर्स हैं, हीट सोर्स कितने हैं, इक्विपमेंट्स कितने बड़े हैं, या आप कितने लोग कमरे में रहते हैं, ये सारी चीजें हैं जो कंसीडर करनी चाहिए किसी भी एसी को पहले खरीदने से। तो दोस्तों ये जो पॉइंट्स है ये सारे के सारे रीजंस हैं कंप्रेसर की ओवरहीटिंग के लिए, कंप्रेसर की Tripping के लिए। सिर्फ और सिर्फ एम्बिएंट का हाई हो जाना ही एक रीजन नहीं होता कंप्रेसर की Tripping के लिए। इस वीडियो में होप सो आपको बहुत नॉलेज मिली है और इस वीडियो को दोस्तों ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि ये जो नॉलेज है और भी लोगों तक पहुंचे, ताकि उनके भी दिमाग में अगर सिर्फ ये कंफ्यूजन है या ये मिथ है कि सिर्फ हमारा जो एम्बिएंट हाई हो जाता है तभी कंप्रेसर ट्रिप होता है, तो वो निकल जाए, ताकि वो अगर उनके एसी में कोई और प्रॉब्लम है तो उसको रेक्टिफाई करवाकर वो रिपेयर करा सकें, ताकि उनका जो एयर कंडीशनिंग का एक्सपीरियंस है वो बना रहे। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर भी करें और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करो ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलते रहें। मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you दोस्तों।